हेलो ट्रेडर, स्वागत है हमारे चैनल Market with Avinash में। तो चलिए देख लेते हैं अठारह अप्रैल को nifty और bank Nifty का डायरेक्शन क्या रह सकता है। और हम लोग कोई टिप्स नहीं प्रोवाइड करते, हम लोग जस्ट आपको बताते हैं कि मार्केट क्या रिएक्ट कर सकता है अभी के सिनेरियो के हिसाब से। तो चलिए देख लेते हैं सकते हैं ये nifty का चार्ट है। और ट्रेडर्स अभी देखा जाए ना, अभी काफ़ी ट्रेडर्स कंफ्यूज हैं, क्योंकि अगर आप देखें तो मार्केट ये नॉर्मल कोई नॉर्मल सा डायरेक्शन नहीं है मार्केट का। मार्केट यानी इधर से तो कुछ भी कर रहा है, यहाँ कभी ऊपर कभी नीचे, कभी और ऊपर कभी नीचे, इसलिए अभी काफ़ी ट्रेडर्स को प्रॉब्लम भी हो रही है। तो आप लोग चिंता ना करें, हम लोग ये दूर करेंगे। तो एक बार हम लोग पहले इसको छोटे टाइम फ्रेम पे देख लेते हैं। तो ट्रेडर्स मैं अगर आपको दिखाऊं तो ट्रेडर्स आप देख सकते हैं nifty यहाँ से ओपन किया था नेक्स्ट डे यानी प्रीवियस डे, और इस रेजिस्टेंस लाइन, अगर मैं आपको ये लाइन दिखाऊं ये लाइन कौन सी है, तो इसके लिए मैं थोड़ा सा टाइम फ्रेम छोटा करना चाहूँगा। उसके बाद आपको अगर मैं चार्ट दिखाऊं तो आप ये देख सकते हैं, ये तो मैंने आपको एक प्रीवियस वीडियो में बताया था ये एक रेजिस्टेंस के बारे में। उसके बाद मैंने यहाँ, यहाँ और यहाँ और यहाँ यहाँ के ये ट्रेंड देखकर मैंने यहाँ पे एक ड्रॉ किया था, और आप देख सकते हैं कितनी ब्यूटीफुली तरीके से nifty ने यहाँ पे ऑनर किया इस लाइन को। उसके बाद मार्केट नीचे कंटिन्यू किया। और अगर मैं आपको ट्रेस एक और चीज़ दिखाऊं, ये जो बेस है, अगर मैं आपको दिखाऊं, ये जो बेस लाइन है ये मैं बहुत पहले से ड्रॉ करके रखा हूं, क्योंकि आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन हो गया था जब nifty ने यहाँ काफ़ी बार टेस्ट किया था और ये यहाँ पर कंसोलिडेट बोल सकते हैं किया गया था, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइन था। तो आप देख सकते हैं प्रीवियस का प्रीवियस डे अगर मैं आपको बताऊं, मैं उस टाइम भी बताया था कि रुकिए थोड़ा टाइम फ्रेम छोटा कर दिया जाए। अगर मैं आपको दिखाऊं यहाँ कितनी बार यहाँ सपोर्ट लिया nifty ने, और उसके बाद फिर जब नेक्स्ट डे यहाँ मार्केट ओपन हुआ तो यहाँ से फिर नीचे रैली आया और फिर यहाँ सपोर्ट, फिर यहाँ सपोर्ट, फिर यहाँ सपोर्ट। और मैं अगर आपको एक चीज़ और दिखाऊं, अगर हम लोग को तब जाना होगा दो घंटे के टाइम फ्रेम पे, और अगर मैं आपको एक टूल, आप फिबोनाची रिट्रेसमेंट का टूल के बारे में जानते ही होंगे, अब मैं आपको बॉटम टू टॉप यहाँ से यहाँ खींच कर दिखाऊं तो आप देख सकते हैं ये जो मैं बेस लाइन खींचा था, ये बेस लाइन किस पे, ज़ीरो पॉइंट सिक्स का लेवल पर, और आपको पता है ज़ीरो पॉइंट सिक्स का लेवल एक गोल्डन लेवल है। और उसके बाद अभी देख सकते हैं यहाँ तो ज़ीरो पॉइंट सिक्स का लेवल है और मार्केट यहाँ रुका हुआ है। अगर ज़ीरो पॉइंट सिक्स का लेवल मार्केट ब्रेक करता है, यानी मैं अगर आपको बता दूं कौन सा लेवल आपके लिए ट्रेड करने में इजी रहेगा, आपको मैं लगा दूं एक प्राइस टैग। अगर nifty ने इस लाइन मतलब इस लेवल को ब्रेक किया तो काफ़ी ज़्यादा प्रोबेबिलिटी रहेगा मार्केट यहाँ से नीचे आते आते कुछ ज़ीरो पॉइंट सेवन का लेवल यानी ये लेवल तक आ सकता है। और ये लेवल आपका कुछ रहेगा, आपको मैं इसका भी प्राइस लेवल लगा दूं तो ये कुछ लेवल रहेगा आपका यहाँ, इतना दूर आ सकता है nifty, क्योंकि आप देख सकते हैं बीच में कोई भी सपोर्ट नहीं है और यहाँ से मार्केट नीचे आ सकता है और ये लेवल बस ब्रेक होना चाहिए। उसके बाद आप एक डाउन का पोजीशन ले सकते हैं और काफ़ी ज़्यादा चांसेस है डाउन होने का nifty का, क्योंकि आप इंटरनेशनली बहुत कुछ देख रहे होंगे, प्राइस इन्फ्लेशन कितना बढ़ रहा है, फिर यूक्रेन रसिया का तो लगा ही पड़ा है, उसका श्रीलंका भी फिर रेस में आया है, पाकिस्तान है इधर, तो काफ़ी ओवरऑल देखा जाए तो वर्ल्ड का इकोनॉमी का हालत ख़राब है। सो, इसलिए देखा जा सकता है यहाँ से अभी nifty ट्रैवल कर सकता है ज़ीरो पॉइंट सेवन का लेवल तक, तो आप यहाँ से शॉर्ट कर सकते हैं फ्यूचर्स। तो ये तो रहा। आप हम छोटे टाइम फ्रेम में अगर आपको बता दें तो देखिए छोटे टाइम फ्रेम में हम आपको बता दें कैसे ट्रेड करना है। अगर nifty इस बेस लाइन को ब्रेक करता है तभी हमें इसके लिए पोजीशन लेनी है। और इसे ब्रेक किस तरह से करना होगा, मान लीजिए मार्केट कहीं यहाँ ओपन हुआ, यहाँ से फिर ये नीचे आएगा, नीचे आएगा, इसको ब्रेक करेगा, ब्रेक करने के बाद फिर थोड़ा नीचे आके फिर जाकर इसको रिटेस्ट करेगा यहाँ, और यहाँ एक बेयरिश कैंडल या बेयरिश पैटर्न फॉर्म करेगा, उसके बाद हमें शॉर्ट करनी है इधर। और अगर nifty ये नहीं करते तो इधर ही कंसोलिडेट करते हुए और इससे इस ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट करता है तो हमें वेट करना है ये ऊपर जाए, फिर यहाँ रिटेस्ट पर आए, फिर यहाँ से हम लोग एक अप का पोजीशन ले सकते हैं। ये पूरा सिनेरियो पे डिपेंड रहेगा। मैंने आपको पहले ही बताया हम लोग कोई टिप्स नहीं प्रोवाइड करते, हम लोग आपको बस ओवरऑल मार्केट का एक डायरेक्शन दे देते हैं। सब देख लेते हैं बैंक nifty के बारे में। देख सकते हैं आप ये बैंक nifty का चार्ट है और मैंने आपको क्लियरली पिछले वीडियो में बताया था कि अगर मैं इस यहाँ बताया था कि अगर ये जो ट्रेंड लाइन है ये हम लोग का काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट सिक्स का एक लेवल बन रहा था। मैंने आपको बताया था कि हमें ट्रेड किस तरह से करना है अगर इस लाइन को ब्रेक करता है, यानी मैं अगर आपको दिखा दूं ट्रेडर्स, आप देख सकते हैं प्रीवियस डे मार्केट यहाँ ओपन हुआ कुछ, यहाँ से मार्केट ने एक रैली दिखाई डाउन साइड, और आप देख सकते हैं यहाँ, क्योंकि अगर मैं आपको एक शॉर्टर टाइम फ्रेम ले जाऊँ तो आप देख सकते हैं अच्छे से। हाँ ट्रेडर्स, अब देखिए यहाँ पे मार्केट ओपन हुआ, फिर यहाँ से मार्केट नीचे आया और इस जगह आप देख सकते हैं, इस जगह पूरा कितना सुंदर तरीके से इसने कोशिश किया यहाँ पे सपोर्ट लेने का। आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी बैंक निफ्टी ने जद्दोजहद किया कि सपोर्ट ले ले, वो यहाँ पे काफ़ी कंसोलिडेट किया, लेकिन लास्ट में निफ्टी कमज़ोर होने के वजह से बैंक निफ्टी भी यहाँ से स्लिप किया। फिर बैंक निफ्टी आते आते और ये ट्रेंड लाइन मैंने पहले से ही बना के रखा था, इस ट्रेंड लाइन पे आके सपोर्ट लिया। और ये ट्रेंड लाइन पे क्यों सपोर्ट लिया हम लोग इसका भी बात करेंगे। उसके बाद देखा जाए तो बैंक निफ्टी ने एक यूनिक पैटर्न यानी शोल्डर हेड शोल्डर और इसका ब्रेकआउट करते हुए एक डाउन साइड रैली दिखा दी, यानी ये हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना तो एक बेयरिश पैटर्न, और फिर बैंक निफ्टी ने एक डाउन साइड रैली दिखाई और मैंने यहाँ पे एक अच्छा खासा प्रॉफिट भी कमाया था। तो ट्रेडर्स अगर मैं आपको दिखाऊं ये क्यों और प्राइस यहाँ इस जगह क्यों आके रुका और नेक्स्ट डे क्या रह सकता है ANALYSIS मैं आपको बताऊं, तो उसके लिए हमें ज़रूरत होगा फिबोनाची का टूल की। तो फिर यहाँ पूरा एकदम बॉटम टू टॉप फिबोनाची यहाँ लगाने से आप क्लियरली देख सकते हैं। अगर मैं आपको दिखाऊं, ये देख, रुकिए आपके लिए थोड़ा बड़ा कर दिया जाए चार्ट। आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ ये जो लाइन था, यहाँ से फिर जब मार्केट निफ्टी ने जब बैंक निफ्टी जब नीचे आने लगा तो आप देख सकते हैं ज़ीरो पॉइंट सिक्स का लेवल पे ये ट्रेंड लाइन बना हुआ था और यहाँ मार्केट ने दो बार सपोर्ट लिया। दो बार सपोर्ट लेने के बाद ठीक मार्केट ऊपर गया, फिर ज़ीरो पॉइंट फाइव का लेवल से रिजेक्शन मिला। और यहाँ आपको एक मैं चीज़ दिखाऊं तो आप देख सकते हैं यहाँ से रिजेक्शन मिला और रिजेक्शन मिला मार्केट नीचे आया, फिर इस लेवल को ही रिटेस्ट किया और रिटेस्ट करके फिर नीचे, और प्राइस इस जगह क्यों रुका, यहाँ आप देख सकते हैं ज़ीरो पॉइंट सेवन का लेवल है। अगर मैं आपको दिखाऊं, ये देखिए यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट सेवन का एक लेवल है और यहाँ आके ही बैंक निफ्टी ने वेट किया। और कल हो सकता है, यानी कल यानी नेक्स्ट डे अठारह अप्रैल को कि बैंक निफ्टी अगर डाउन साइड मूव दिखाता है इस जगह से, अगर इस लाइन को ब्रेक करना होगा, मैं अगर आपके लिए लगा दूँ कितना का लाइन है, ये लाइन आपका कुछ रहेगा Three seven four two zero. अगर इसको ब्रेक करना होगा बैंक Nifty को, उसके बाद आप शॉर्ट शॉर्ट कर सकते हैं। और शॉर्ट का आपका फर्स्ट टारगेट रहेगा वन, ये वाला लाइन। और ये लाइन का मैं अगर आपको बता दूं कितना है तो वन सेकेंड, आपका फर्स्ट टारगेट होगा डाउन साइड में ये three seven two six four, क्योंकि अभी अप साइड का कुछ ऐसा चांसेस नहीं दिख रहा है, क्योंकि यहाँ भी head and shoulder pattern breakout मतलब ब्रेकआउट हो गया है। तो सो हो सकता है मार्केट अभी बेयरिश ही रहेगा, क्योंकि इंटरनेशनल सिचुएशन भी बेयरिश है। तो ये रहा, इस लाइन को ब्रेक करना होगा और ये रहेगा आपका फर्स्ट टारगेट। अगर वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक कीप इन्वेस्टिंग, क्योंकि सबको बढ़ने का हक है।